Hello guys welcome back to the channel. So start करते हैं GFG की आज की वीडियो। GFG की आज की प्रॉब्लम का नाम है smallest number on left. Medium level की प्रॉब्लम है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रॉब्लम है, घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन में अपने को गिवन क्या क्या है और ये क्वेश्चन अपने को क्या कहना चाह रहा है। इस क्वेश्चन में ना अपने को एक array गिवन है ए, ठीक है, जिसकी लेंथ एन है, और अपने को फाइंड क्या करना है, अपने को फाइंड करना है कि array के हर एलिमेंट में मतलब array के हर एलिमेंट के लेफ्ट में ऐसा कौन सा नंबर प्रेजेंट है, ऐसा कौन सा नियरेस्ट नंबर प्रेजेंट है जो उससे छोटा हो, ठीक है। जैसे अगर अपन इस वाले एग्जाम्पल में देखें तो सबसे पहले array का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, वन, ठीक है। अब वन के लेफ्ट में कुछ प्रेजेंट ही नहीं है तो कुछ भी उससे छोटा हो ही नहीं सकता, इसलिए अपन ने माइनस वन डाल दिया फर्स्ट में, ठीक है। फिर सिक्स के लिए अपन ने देखा तो सिक्स के नियरेस्ट क्या था लेफ्ट में, सिक्स के नियरेस्ट था वन, ठीक है, जो वन उससे छोटा है, ठीक है, तो अपन ने वन डाल दिया। अब टू के लिए देखते हैं, ठीक है, थर्ड एलिमेंट के लिए, तो टू के लेफ्ट में क्या था, सिक्स, बट सिक्स उससे छोटा नहीं है, तो फिर टू के और लेफ्ट में गए अपन, तो अपन ने देखा वन है जो टू से छोटा है, इसलिए अपन ने वन डाल दिया इधर, ठीक है। अगर अपन इस वाले एग्जाम्पल से देखें तो इस वाले एग्जाम्पल में भी वन के लिए तो माइनस वन आएगा क्योंकि ये लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है, इससे लेफ्ट में कुछ है ही नहीं, ठीक है, तो अपन ने माइनस वन डाल दिया। अब जो फाइव है, फाइव के लेफ्ट में वन प्रेजेंट है जो उससे छोटा है, तो अपन ने वन डाल दिया, ठीक है। फिर ज़ीरो आया, अब ज़ीरो ना तो फाइव से छोटा है ना वन से, मतलब ज़ीरो जो है वो फाइव और वन दोनों से छोटा ही है, तो वन जो है वो भी बड़ा होगा ज़ीरो से, ठीक है, इसलिए ज़ीरो के लिए अपन ने माइनस वन लिखा क्योंकि ज़ीरो से छोटा कोई एलिमेंट है ही नहीं उसके लेफ्ट में। फिर थ्री के लिए अपन ने देखा तो थ्री जो था वो थ्री के लेफ्ट में जो था वो था ज़ीरो, ठीक है, जो जो छोटा है थ्री से, ठीक है, इसलिए अपन ने ज़ीरो डाल दिया। फिर फोर के लिए देखा तो थ्री उससे छोटा था तो अपन ने थ्री डाल दिया, और फाइव के लिए फोर छोटा था तो अपन ने फोर डाल दिया, ठीक है। ऐसे ही अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब अपन देखते हैं कि अपने क्वेश्चन की इम्प्लीमेंटेशन क्या होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन को इम्प्लीमेंट करने के लिए अपने को सीधा सीधा क्या देखना है, अपने को देखना है कि जो अपना फाइव है, ठीक है, उसके लेफ्ट में क्या कोई नंबर प्रेजेंट है। अगर कोई नंबर प्रेजेंट है तो क्या वो नंबर उससे छोटा है क्या, अगर उससे छोटा है तो अपन अपने जो आंसर वेक्टर है उसके अंदर डाल देंगे, और अगर उससे छोटा नहीं है तो उसके और लेफ्ट में जाएंगे। अगर उसके और लेफ्ट में कोई नंबर प्रेजेंट नहीं है या फिर उससे छोटा नहीं है तो अपन माइनस वन डाल देंगे, ठीक है। ऐसे ही सिमिलरली अपन ने जीरो के लिए किया तो जीरो के लेफ्ट में फाइव था जो उससे बड़ा था, इसलिए अपन ये नहीं डाल सकते। फिर अपन ने वन के लिए चेक किया तो वन भी उससे बड़ा था तो अपन वो भी नहीं डाल सकते, और फिर अपना array ख़त्म हो गया था, ठीक है, तो अपन ने माइनस वन डाल दिया, ठीक है। उसके बाद सिमिलरली अपन ने थ्री के लिए किया तो थ्री का जो लेफ्ट था ज़ीरो वो उससे छोटा था तो अपन ने ज़ीरो डाल दिया। ऐसे ही अपन चलते गए, ठीक है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे अपन, अपन इसको सॉल्व करेंगे Stack की मदद से, ठीक है। Stack की मदद से कैसे सॉल्व करेंगे ये बताती हूँ मैं आपको, ठीक है। अब देखो अपना एक तो अपन वेक्टर बना लेते हैं आंसर नाम का, जिसके अंदर अपन सारी वैल्यूज़ को स्टोर करेंगे, ठीक है।
आंसर के अंदर सबसे पहले तो अपन माइनस वन डाल सकते हैं, क्योंकि जो आ, सबसे लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट होगा उसके लिए तो हमेशा आंसर माइनस वन ही होगा, क्योंकि इसके लेफ्ट में कोई वैल्यू प्रेजेंट ही नहीं है, ठीक है। तो अपन ने अपने फर्स्ट जो लेफ्ट मोस्ट इंटीजर था उसके लिए माइनस वन स्टोर कर लिया अपने आंसर के अंदर, ठीक है। और अपन क्या करेंगे, एक Stack लेंगे, मतलब एक Stack इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है, और उसके अंदर array का जीरोथ एलिमेंट मतलब वन डाल देंगे जो अपना लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है, ठीक है। अब अपने लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट के लिए तो कैलकुलेट हो चुका है आंसर कि माइनस वन आएगा, क्योंकि अपना सबसे लेफ्ट में है तो उससे लेफ्ट में कोई वैल्यू प्रेजेंट ही नहीं है, इसलिए कोई भी उससे छोटी हो नहीं सकती। अब अपने को कैलकुलेट करना है इन सारी वैल्यूज़ के लिए, है ना। इन सारी वैल्यूज़ के लिए कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले अपन इस वाली वैल्यू से चलेंगे, ठीक है। अब इस वाली वैल्यू के लेफ्ट में क्या है, वन, जो कि अपना Stack का टॉप है, ठीक है। तो अपन अपने Stack के टॉप से कंपेयर करेंगे कि क्या वन छोटा है क्या फाइव से, ठीक है। तो वन छोटा था इसलिए अपन ने वन array में डाल दिया, ठीक है। और अपना जो फाइव है ना वो अपन अपने Stack में डाल देंगे, ठीक है, क्योंकि जो ज़ीरो है अपना, मतलब जो नेक्स्ट एलिमेंट है अपना, ठीक है, उसका जो नियरेस्ट लेफ्ट एलिमेंट है, मतलब जो उसका लेफ्ट एलिमेंट है, ठीक है, वो फाइव है, तो अपन ने फाइव Stack में डाल दिया कंपेयर करने के लिए, ठीक है। तो ज़ीरो के लिए अपन ने फिर से Stack के टॉप से कंपेयर किया, तो Stack का टॉप था फाइव जो कि बड़ा है ज़ीरो से, ठीक है, इसलिए ज़ीरो के लिए फाइव आंसर हो नहीं सकता, तो अपन ने इसको Stack में से हटा दिया कि फाइव अपना Smallest number नहीं है, ठीक है। फिर उसने वन के लिए चेक किया कि फाइव तो नहीं है, चलो आंसर अब वन के लिए चेक करते हैं, ठीक है। अब फाइव को रिमूव करने के, के बाद अपना Stack का टॉप क्या हुआ, वन, ठीक है। तो उसने वन के लिए चेक किया, अब वन भी ज़ीरो से बड़ा है, ठीक है, तो वन भी अपना आंसर नहीं हो सकता। तो अब Stack अपनी एम्प्टी हो चुकी है, Stack एम्प्टी हो चुकी है, ये क्या डिनोट करिए कि इसके लेफ्ट में कोई भी ऐसा एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है जो इससे छोटा हो, ठीक है। तो अपन माइनस वन डाल देंगे, माइनस वन डाल देंगे और अपने Stack में ज़ीरो पुश कर देंगे सिंपली, ठीक है। अब आप सोच रहे होगे कि अपना फाइव और वन तो चला गया, तो अगर कोई ऐसा आंसर होता जिसके अंदर फाइव और वन की ज़रूरत पड़ती तो अब वो तो चला गया, तो उसको कंप्यूट कैसे करेंगे। तो इन दोनों के लिए, इन दोनों नंबर्स की कभी ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं, क्योंकि अब अपने को लेफ्ट में एक और ऐसा नंबर मिल गया जो इन दोनों से ही छोटा था, ठीक है। तब बाकी की सारी डिजिट्स के लिए कैलकुलेट करेंगे ना, तो अपने को जो लेफ्ट में सबसे नियरेस्ट नंबर है वो ज़ीरो है, जो सबसे छोटा है अपने array के अंदर, ठीक है। तो अपने Stack के टॉप में आ गया ज़ीरो, ठीक है। फिर अपन ने थ्री के लिए कैलकुलेट किया, तो अपन ने थ्री के लिए Stack के टॉप में देखा तो ज़ीरो अपना छोटा था थ्री से, तो अपन ने ज़ीरो डाल दिया, ठीक है। और फिर जो थ्री था अपन ने उसको पुश कर दिया अपने Stack के अंदर, फोर का जो नियरेस्ट लेफ्ट में जो नंबर था, ठीक है। अब अपन ने फोर के लिए देखा कि अपने Stack के टॉप में क्या है, थ्री था, ठीक है, जो फोर से छोटा है, इसलिए अपन ने थ्री डाल दिया अपने array के अंदर, मतलब अपने वेक्टर के अंदर जो आंसर वेक्टर था उसके अंदर, और फिर फोर को अपन ने अपने Stack के अंदर पुश कर दिया, ठीक है।
फिर फाइव था, उसके लिए अपन ने कंप्यूट किया कि Stack का टॉप क्या फाइव से छोटा है। Stack का टॉप फाइव से छोटा था, इसलिए अपन ने जो फोर है, जो Stack का टॉप है, वो डाल दिया अपने आंसर के अंदर, ठीक है। और यही जो आंसर था ये अपन रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो अब देख लेते हैं कि ये answer minus one one minus one zero three four क्या है, यही अपना आंसर है क्या। देखो minus one one minus one zero three four यही अपना आंसर आया था अपनी इम्प्लीमेंटेशन से, ठीक है। तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन तो सही बैठ रही है। अब अपन देख लेते हैं कि इसका कोड अपन कैसे करेंगे, ठीक है। तो अपन ने सबसे पहले तो एक Stack बना लिया इस नाम की, ठीक है, और अपन ने अपना आंसर वेक्टर बना लिया जिसके अंदर अपना सारे आंसर्स अपन स्टोर करेंगे, ठीक है। फिर अपन ने अपना जो आंसर वेक्टर था उसके अंदर माइनस वन को पुश किया, ठीक है। जो अपना लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट था, ठीक है, उसके लिए अपन ने माइनस वन को पुश कर दिया क्योंकि ये लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है, इससे लेफ्ट में कुछ है ही नहीं, ठीक है, तो कुछ कुछ उससे छोटा हो ही नहीं सकता, इसलिए अपन ने माइनस वन पुश कर दिया, ठीक है। और जो अपना Stack था उसके अंदर अपन ने जीरोथ एलिमेंट मतलब लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट वन अपन ने पुश कर दिया, ठीक है, स्टार्टिंग में। फिर अपन ने बोला कि अपने फर्स्ट एलिमेंट से लेके लास्ट तक चलते जाओ array की, ठीक है, क्योंकि अपन को अब इन्हीं सारे एलिमेंट्स के लिए कैलकुलेट करना था, इन वाले एलिमेंट्स के लिए, ठीक है। तो इन वाले एलिमेंट्स को ट्रैवर्स करने के लिए मैंने ये वाला फॉर लूप लगा दिया, ठीक है। फिर मैंने चेक किया कि जो अपने array का करंट एलिमेंट है वो अपने Stack के टॉप से बड़ा है क्या, मतलब अपना जो Stack का टॉप है, मतलब अपने जो लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है, मतलब इससे जो नियरेस्ट लेफ्ट एलिमेंट है, क्या वो छोटा है अपने करंट एलिमेंट से। तो अगर छोटा है तो अपने आंसर के अंदर पुश बैक कर दो Stack का टॉप, ठीक है, और अपना जो Stack है उसके अंदर पुश कर दो अपना करंट एलिमेंट, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो अपन ने देखा कि अगर ऐसा नहीं है, जैसे ज़ीरो के केस में ऐसा नहीं था, ठीक है, पहले फाइव था और वन था, वो दोनों ही ज़ीरो से बड़े थे, ठीक है। तो अपन क्या बोलेंगे कि जब तक Stack एम्प्टी नहीं हो जाती और जब तक अपने array का जो करंट एलिमेंट है वो छोटा है अपने Stack के टॉप से, तब तक अपने Stack के एलिमेंट्स को पॉप कर दो, ठीक है। तो अभी फाइव के टाइम पे अपना Stack एम्प्टी भी नहीं था, ठीक है, और अपना Stack का जो ये वाला एलिमेंट है, जो Stack का करंट एलिमेंट है वो अपने array के करंट एलिमेंट से बड़ा है, ठीक है, तो इसको अपन ने पॉप किया, ठीक है। फिर वन के टाइम पे भी Stack जो था अपना एम्प्टी नहीं था और Stack का जो करंट एलिमेंट है वो अपने जीरो मतलब अपने array के करंट एलिमेंट से बड़ा था, तो अपन ने इसको भी हटा दिया, ठीक है। फिर अपन ने चेक किया कि क्या Stack अपनी एम्प्टी है क्या। अगर अपनी Stack एम्प्टी है मतलब ऐसा है कि लेफ्ट में कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जो अपने करंट एलिमेंट से छोटा हो, ठीक है, तो अपन माइनस वन पुश कर देंगे। अपन ने माइनस वन पुश कर दिया। अगर Stack Stack अपनी एम्प्टी है, सॉरी गाइस, अगर Stack अपनी एम्प्टी नहीं है, ठीक है, तब तो कुछ और रन होगा। अगर Stack अपनी एम्प्टी हो चुकी है, मतलब ऐसा है कि लेफ्ट में कोई भी वैल्यू प्रेजेंट नहीं है जो अपने करंट एलिमेंट से छोटी हो, ठीक है, इसलिए अपन अपने आंसर में माइनस वन पुश कर देंगे और अपना जो करंट एलिमेंट है वो अपने Stack में पुश कर देंगे, ठीक है।
और अगर ऐसा नहीं है कि Stack एम्प्टी नहीं हुई है, ठीक है, तो अपना कोई तो ऐसा एलिमेंट है दूर जाके, मतलब Stack से थोड़ा सा दूर जाके कोई ऐसा एलिमेंट प्रेजेंट है जो अपना छोटा है अपने आंसर मतलब अपने array के करंट एलिमेंट से, ठीक है, तो अपन उस एलिमेंट को पुश कर देंगे अपने आंसर के अंदर, ठीक है, और फिर अपन एस के अंदर मतलब अपना जो Stack है उसके अंदर पुश कर देंगे अपना करंट एलिमेंट, ठीक है, और ऐसे ही अपना सॉल्व होता जाएगा और लास्ट में अपने आंसर के अंदर सारी वैल्यूज आ जाएंगी जो कि अपने लेफ्ट मोस्ट में सबसे छोटी है, मतलब अपना जो आंसर कैलकुलेट करना था वो अपने आंसर वेक्टर में आ जाएगा, ठीक है, और अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब देख लेते हैं एक बार इसको सबमिट करके। हाँ गाइस, ये सॉल्व हो रहा है, ठीक है, ये आंसर एकदम एक्यूरेट है। होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा। हम आपका डाउट सॉल्व करने के लिए हमेशा प्रेजेंट हैं। Thank you so much.